नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका RR CAMPUS आपके अपने YouTube चैनल पर। मैं DIVYANSHU एक बार पुनः उपस्थित हूं आपके समक्ष। दैनिक समसामयिकी के तहत जो भी महत्वपूर्ण सवाल होंगे उन तमाम सवालों पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं क्या है आज के वो महत्वपूर्ण सवाल। चलिए, सभी को गुड मॉर्निंग, सभी को गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। आइए माता रानी का नाम लेकर सेशन को शुरू करते हैं बिना समय गवाए, क्योंकि समय इंपॉर्टेंट है आपका भी और मेरा भी। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में बौद्ध संकेतन के लिए मैथिली भाषा का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 की घोषणा की जा चुकी है, किन्हें दिया जाएगा, किस क्षेत्र में, कल इसके बारे में हमने चर्चा किया था। कल हमने पढ़ा था संजीव को जो है, संजीव नामक राइटर जो है इन्हें दिया गया था हिंदी के लिए, और हिंदी के लिए जो दिया गया था इन्हें, इनकी कीर्ति थी मुझे पहचानो, ठीक है, मुझे पहचानो, मुझे पहचानो के लिए इन्हें दिया गया था। ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, हिंदी वाला अक्सर पूछ लिया जाता है, मुझे पहचानो, अरे दीवानो मुझे पहचानो। तो संजीव को दिया गया था हिंदी के लिए। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि बौद्ध संकेतन इनकी कीर्ति की नाम है, और इन्हें जो दिया गया है वो मैथिली भाषा के लिए दिया गया है। आपको पता है मैथिली भाषा संविधान में जो आठवीं अनुसूची में 22 भाषा उल्लिखित है उसमें से एक मैथिली भी है। लेकिन जो साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है, हमने कल बताया था आपको, टोटल जो है 24 भाषाओं में दिया जाता है। 22 भाषा जो संविधान के आठवीं अनुसूची में उल्लिखित है उसमें तो दिया ही जाता है, इसके अलावा अंग्रेजी यानी कि इंग्लिश और राजस्थानी में दिया जाता है, अंग्रेजी और राजस्थानी में दिया जाता है। इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा। हालांकि मैं कोशिश करूंगा 8 से 10 मिनट की एक वीडियो आपके लिए डेडिकेटेड बना दी जाए, जिसमें कि, उम, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 की जो है डिटेल जानकारी मैं आपको दे दूं। पूछा गया है मैथिली साहित्य के लिए दिया गया है, किन्हें दिया गया है, तो इसके अगर सही आंसर की बात कर ली जाए तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि डॉक्टर वासुकीनाथ झा, डॉक्टर वासुकीनाथ झा को दिया गया है। और ये जो है डॉक्टर वासुकीनाथ झा, आपको पता है मैथिली जो है बिहार की भाषा है, ये जो है समस्तीपुर के रहने वाले हैं, ध्यान रखिएगा, ये जो है समस्तीपुर के रहने वाले हैं, समस्तीपुर के पटसा गांव के रहने वाले हैं, ठीक है, पटना नहीं पटसा लिखा हुआ है, पटसा गांव के रहने वाले हैं। और इनकी कीर्ति जो है वो बौद्ध संकेतन है। संजीव जी को दिया गया था हिंदी के लिए, नीलम शरण गौर को दिया गया है इंग्लिश के लिए, ध्यान रखिएगा इंग्लिश के लिए दिया गया है। वहीं पर सादिका नवाब शहर, इन्हें जो है उर्दू के लिए दिया गया है, ठीक है, उर्दू के लिए दिया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर हम लोग।
ये है जिनकी हम बात कर रहे हैं वासुकीनाथ झा, और इनकी ये जो कीर्ति है बौद्ध संकेतन, इनके लिए इन्हें मैथिली भाषा का जो है पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है आपसे, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2023 में सबसे व्यस्त हवाई मार्ग कौन सा रहा है? हवाई मार्ग, जल मार्ग, सड़क मार्ग, ये सारे जो है परिवहन के जो है सो बहुत विभिन्न स्रोत हैं, आपको पता है। तो इसमें 2023 की एक रिपोर्ट आई है, उसके अनुसार पूछा जा रहा है आपसे कि सबसे व्यस्ततम जो हवाई मार्ग रहा है वो कौन सा रहा है। ठीक है, कल हमने पढ़ा था कि वर्ष 2023 में, वर्ष 2023 में जो है 100 मिलियन यात्रियों को, ठीक है, 100 मिलियन, 100 मिलियन यात्रियों को यात्रा करवाने वाला जो फ्लाइट है, जो एयरलाइन कंपनी है, वो कौन सी है? इंडिगो है, इंडिगो है। इसके बारे में हमने कल पढ़ा था, इस चीज़ के बारे में एक बार आप देख लें, याद है या नहीं, नहीं याद है तो इस चीज़ को आप नोट कर लीजिए। एक साल में यानी कि वर्ष 2023 में 100 मिलियन यात्रियों को यात्रा प्रदान करने वाला, यात्रा सुविधा प्रदान करने वाली जो कंपनी है वो इंडिगो है। यहाँ पे पूछा गया सबसे व्यस्त जो हवाई मार्ग है वो कौन सा है। इसके अगर सही आंसर की बात कर ली जाए तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि सिंगापुर मलेशिया, सिंगापुर और मलेशिया का जो हवाई मार्ग है ये जो है सबसे व्यस्ततम है। हालांकि कोरोना के बाद जो है, कोरोना के बाद, कोरोना के बाद जो है, कोरोना के समय से बहुत गिरावट आई थी हवाई मार्ग में, आपको पता है बहुत सारे रूट जो है बाधित थी, लेकिन बावजूद इसके अब जो है हवाई मार्ग अपने जो सुधार की ओर बढ़ रही है और इस बार 2023 में 50% सुधार देखा गया है हवाई मार्ग में, इसलिए नंबर वन पे जो रहा है सिंगापुर मलेशिया हवाई मार्ग रहा है। बात करें इससे कुछ और जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारी पर, तो अगर पूछा जाए कि सबसे व्यस्त जो अंतर्राष्ट्रीय रूट है वो मलेशिया के कुआलालंपुर हवाई अड्डे से सिंगापुर के चांगी हवाई अड्डे। आपसे ये भी पूछा जा सकता है क्योंकि इस तरह की चीज़ें अगर न्यूज़ में है तो ज़रूरी नहीं है आपसे यही सेम चीज़ पूछा जाए। चलिए गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग सभी को गुड मॉर्निंग, जायका इनके गुप्ता सभी को गुड मॉर्निंग। आंसर कीजिए जल्दी से जल्दी। ए बिल्कुल सही जवाब है, जाकिया सही जवाब है। कुआलालंपुर जो है कहाँ का है? मलेशिया का। आपसे पूछा जा सकता है कि चांगी हवाई अड्डा किस देश में स्थित है या कहाँ पे स्थित है, ठीक है। ये जरूरी नहीं है कि यही पूछे कि व्यस्ततम हवाई मार्ग कौन सा, आपसे ये हवाई अड्डा का नाम देकर ये भी पूछा जा सकता है कि ये कहाँ पे स्थित है, ठीक है। तो चांगी और कुआलालंपुर, तो आप कुआलालंपुर तो पता ही होगा, चांगी हवाई अड्डा ध्यान रखिएगा। और अगर बात कर ली जाए टॉप 10 एयरपोर्ट जो है, इसमें अटलांटा एयरपोर्ट रहा है नंबर वन पे, अटलांटा एयरपोर्ट जो है वो पहले स्थान पे रहा है, ध्यान रखिएगा। और दुबई जो है वो दूसरे स्थान पे रहा है, सेकंड पोजीशन पे दुबई रहा है। वहीं बात कर ली जाए कि तीसरे स्थान पे कौन रहा है, तो तीसरे स्थान पे जापान का जो है टोक्यो रहा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आपको आपको लग रहा होगा कि लंदन लिस्ट में क्यों नहीं दिख रहा है, तो लंदन जो है वो चौथे स्थान पे रहा है, ठीक है। लंदन जो है वो चौथे स्थान पे रहा है, फोर्थ पोजीशन पे रहा है लंदन, ध्यान रखिएगा। पहले पे जो है वो अटलांटा एयरपोर्ट है, दूसरे पे दुबई है, तीसरे पे जापान का टोक्यो है और चौथे स्थान पे लंदन रहा है। तो इस प्रश्न से इतनी जानकारी महत्वपूर्ण थी, उम्मीद है आपने नोट किया होगा। अगले प्रश्न है, आइसलैंड के हुसाविक संग्रहालय द्वारा किस किसे जो है, ये ध्यान रखिएगा, किसे एरिक्सन लूनर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। टाइपिंग मिस्टेक वगैरह हो जाती है टाइपिंग वाले भैया से।
चलिए, तो पूछा जा रहा है आपसे आइसलैंड का एक जो है हुसाविक संग्रहालय है, उसके द्वारा जो है एक्सिन लूनर पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया है। चलिए आंसर कीजिए। आप लोग ऐसे आंसर करते हैं तो सच में मेरा भी मनोबल बढ़ता है, क्योंकि उधर से जब रिस्पॉन्स आता है तो एक पढ़ाने का मज़ा ही अलग लेवल पे चला जाता है। तो इसलिए आपसे मैं बार बार गुजारिश करता हूँ, एक ही चीज़ तो मांगते हैं यार आप लोगों से, सिर्फ आंसर कीजिए। और तो कुछ कभी ये भी नहीं बोलते कि आप सेशन को लाइक कीजिए, शेयर करने बोलते हैं ताकि और भी लोग फायदा उठा सके। तो ज़्यादा से ज़्यादा आंसर कीजिए, सिर्फ एक ही चीज़ आपसे डिमांड की जाती है कि आंसर कीजिए आप। चलिए, तो एक्सिन लूनर पुरस्कार 2023 से सम्मानित किसे किया गया है? ए बी सी डी, तीन का बताइए क्या हो जाएगा सही आंसर। तीन का सही आंसर बताइए। इसरो, इसरो, इसरो। चलिए सही जवाब है इसरो। जब इतने लोग बोल रहे हैं तो बहुमत की सरकार तो हर जगह बनती ही है। चलिए इसरो सही जवाब है। एन के गुप्ता, संस्कृति, चलिए सभी का सही है। इसरो को जो है दिया गया है, क्यों दिया गया है? तो चंद्रयान थ्री के सफल जो हमने लैंडिंग करवाया है, चंद्रयान, चंद्रयान थ्री, ठीक है, पूरे विश्व में पहचान बन चुकी है हमारी, क्योंकि चंद्रयान थ्री <clears throat> ये इंपॉर्टेंट इस वजह से हो गया है क्योंकि नॉर्थ पोल पे जो है लैंडिंग तो और भी देशों ने किया है, ठीक है, लेकिन साउथ पोल पे हमने एक बार में सफल लैंडिंग किया। इस बार 2023 में साउथ पोल पे हमने लैंड किया है। ये इस पोल पे जाना थोड़ा सा कठिन था। अब चंद्रयान थ्री के बारे में कुछ चीजें अगर आपसे पूछ ली जाए, चीजें अगर कुछ पूछ ली जाए कि इसे जो है लॉन्च कब किया गया था, चंद्रयान थ्री को लॉन्च कब किया गया था, बताइए आप जल्दी से। रॉकेट कौन सा था, रॉकेट कौन सा था अगर पूछा जाए आपसे, कब जो है चंद्रमा के सतह पर लैंड किया था, कब जो है चंद्रमा के सतह पर लैंड किया था। अगर आपसे लैंडर का नाम पूछ लिया जाए, लैंडर प्लस रोवर का नाम पूछ लिया जाए, देखिए आपको याद है या नहीं, कमेंट करके जल्दी से आप हमें सूचित कीजिए कि आपको याद है या नहीं। चलिए, Indian space research organisation ISRO सही जवाब है। इन चारों प्रश्न का आप जल्दी से जवाब दीजिए। मुझे पूरी उम्मीद है कि जो लोग भी लाइव हैं उन्हें ये सारी चीज़ें पता होगी, बिल्कुल बेसिक सी चीज़ है। कल आप ही लोगों ने बताया था कि 23 अगस्त को जो है, 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की गई है। 23 अगस्त को हम मनाएंगे अगले बार से, इसी बार घोषणा की गई है। किस उपलक्ष्य में किया गया था यह भी आप लोगों ने बताया था, यह भी आप लोगों ने सूचित किया था। चलिए चलिए आंसर आने लगे हैं। प्रिंस रतन कुमार 14 जुलाई, एक आंसर आ चुका है। लॉन्च जो है वो 14 जुलाई को किया गया था, ठीक है, लॉन्च जो है वो 14 जुलाई को किया गया था और 41 दिन लगा था इसे चंद्रमा पे पहुंचने में, ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा। अब 41 दिन जोड़ के आप बता दीजिए कब लैंड किया था। चलिए, विक्रम जो है लैंडर का नाम था, बिल्कुल सही जवाब, विक्रम जो है लैंडर का नाम था, विक्रम जो है विक्रम लैंडर का नाम था। रोवर का नाम बताइए, रोवर का नाम बताइए, तब तक हम जान ले कि इसरो की स्थापना कब हुई थी। इसरो की स्थापना कब हुई थी तो उन्नीस सौ उनहत्तर में जो है इसरो की स्थापना हुई थी, ध्यान रखिएगा उन्नीस सौ उनहत्तर में इसरो की स्थापना हुई थी। कब? तो 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर को इसरो की स्थापना हुई थी, ध्यान रखिएगा इस चीज को।
ठीक है, और ये जो पुरस्कार दिया गया है ये चंद्रयान थ्री की सफलता के कारण दिया गया है, ध्यान रखिएगा। और इसरो का अगर मुख्यालय पूछ लिया जाए तो एस ये बेंगलुरु है और एस सोमनाथ जो है इसके अध्यक्ष हैं, ठीक है। ये सारी चीजें उम्मीद है आपको पता ही होगी, फिर भी एक बार रिवीजन कर लीजिए। बेंगलुरु में इसरो का मुख्यालय है और एस सोमनाथ जो है वर्तमान में अध्यक्ष हैं। चलिए, संस्कृति प्रिंस तेईस अगस्त को चंद्रमा पे पहुंचा था हमारा यान चंद्रयान थ्री साउथ पोल पे। डीआरडीओ की बात कर ले अगर, डीआरडीओ भी इंपॉर्टेंट है, इस, ये भी आपको पता होना चाहिए। इसकी स्थापना जो है एक जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को की गई थी और इसके जो अध्यक्ष हैं वो कौन है, समीर कामत। अब एक जनवरी आपको दिख रहा है तो एक जनवरी से आपको कुछ चीज़ ध्यान में आनी चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है क्योंकि कई बार एग्जाम में इससे प्रश्न पूछा जाता है, कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि एक जनवरी 2015 को जो है नीति आयोग की स्थापना की गई थी, ठीक है। किसकी स्थापना की गई थी? नीति आयोग की स्थापना की गई थी, जो भारत का सबसे बड़ा क्या है, थिंक टैंक है, ठीक है। सबसे बड़ा क्या है, थिंक टैंक है। योजना आयोग के जगह पे 1 जनवरी 2015 को जो है इसकी स्थापना की गई थी नीति आयोग की। 1 जनवरी, इस तरह की जो है चीजें आप रिलेट कर लिया कीजिए। अभी जैसे 1 जनवरी आपको दिख गया तो आपको ये याद आ जाना चाहिए कि 1 जनवरी से जो जुड़ा है कौन सा तथ्य मुझे याद है, ठीक है, ये जरूर आप याद रखिएगा। पिछले स्लाइड का आंसर अभी तक नहीं आया है, पिछले स्लाइड का आंसर अभी तक नहीं आया। मैंने आपसे रॉकेट का भी नाम पूछा है और लैंड कब किया था वो तो आ गया, लेकिन रोवर का नाम नहीं आया। रॉकेट और रोवर ये आप ही बताएंगे, कई बार बता दिया गया, बिल्कुल बेसिक सा सवाल है। चलिए, रोवर और रॉकेट कौन सा है जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की ओर। उससे पहले आप जान लीजिए हमारा जो है मछुआ टोली में एक बैच आ रहा है, मास्टर बैच के नाम से ये जाना जाएगा। और अभी जो है बिहार की सबसे सफल टीम है हमारे पास, ये कोई कहने की बात नहीं है, आप भी आके टेस्ट कर सकते हैं। डेमो क्लासेस दी गई है, दस डेमो क्लासेस आपको बिल्कुल फ्री दे दी गई है। डेमो का आपको जो है सीट दे दिया जाएगा, डेमो पास दे दिया जाएगा, आप उससे आकर जो है आके यहाँ पे डेमो क्लास कर सकते हैं। मछुआ टोली सेंटर पे ये शुरू होने वाली है, 9 जनवरी से शुरू होगी, 9 जनवरी 2024 से। देखिए 23 खत्म हुआ, ऐसे ही 24 भी खत्म होगा, 25 भी खत्म होगा। आपने क्या किया है अपने स्तर पे, आपको जो चीज सफलता दिलाएगी वो आपको डिसाइड करना है, ठीक है। तो ये बैच है, इससे जुड़ी जानकारी के लिए नीचे नंबर दिया गया है, इस पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। और जो लोग पटना में हैं वो हमारे दिए गए एड्रेस पे आके जो है हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए, प्रज्ञान रोवर, जी हाँ एक और जवाब आया प्रिंस का, प्रज्ञान रोवर। रॉकेट का नाम बताइए। हाल ही में FIH player of the year पुरस्कार 2023 पुरुष वर्ग के लिए किसे मिला है? ये एफआईएच जो है हॉकी से संबंधित है, ध्यान रखिएगा, ठीक है, हॉकी से संबंधित है, इसे आप जरूर ध्यान रखिएगा। पुरुष वर्ग के लिए पूछा गया है कि किसे दिया गया है पुरुष वर्ग के लिए। पीआर श्रीजेश, अभी बिहार एसआई के एग्जाम में ये क्वेश्चन डायरेक्ट आ गया था कि पीआर श्रीजेश का संबंध जो है किस खेल से है। तो इस तरह के खिलाड़ी जो भी चर्चित होते हैं, आपसे ये उम्मीद की जाती है कि वो जो है आपको पता हो कि वो जो है किस खेल से संबंधित है, ठीक है। चलिए, चलिए, तो अगर इसके सही आंसर की बात कर ली जाए कि प्लेयर ऑफ द ईयर जो है 2023 में पुरुष वर्ग के लिए किन्हें चुना गया है, तो हार्दिक सिंह। हार्दिक सिंह जो है ये मिडिल फील्डर हैं, ठीक है, मिड में खेलते हैं, मिड में खेलते हैं और क्या बेहतरीन खेलते हैं। कभी अगर मौका मिले तो इनका खेल देखिएगा। इसलिए इन्हें F I H player of the year पुरस्कार से नवाजा गया है 2023 का। वहीं अगर महिला के बारे में पूछ लिया जाए कि महिला में किसे नवाजा गया है इस पुरस्कार से, तो ऑप्शन नंबर बी में नाम दिख रहा है जैन डेवार्ड। जैन डेवार्ड जो है इन्हें महिला के लिए F I H player of the पुरस्कार, प्लेयर ऑफ द ईयर 2023 पुरस्कार से नवाजा गया है। पुरुष में जो है वो हार्दिक सिंह है, ठीक है। एक बार आप तस्वीर देख लें, हार्दिक सिंह की तस्वीर आप एक बार देख लें, यह है हार्दिक सिंह। और ये कौन है, ये कौन है बताइए जल्दी से, इन्हें भी कुछ पुरस्कार मिला है, जल्दी से बताइए तो ये कौन है, ये कौन है, जल्दी से बताइए ये कौन है, जल्दी से कमेंट में बताइए ये कौन है। ये है सविता पुनिया, ठीक है, सविता पुनिया। तो इनकी तस्वीर यहाँ पे क्यों लगाई गई है, क्योंकि 2023 में जब एफआईएच पुरस्कारों की घोषणा की गई तो इन्हें सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड दिया गया है, ठीक है, इन्हें जो है सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड दिया गया है, ध्यान रखिएगा, सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर का अवार्ड दिया गया है किन्हें, तो सविता पुनिया को। ये है सविता पुनिया और ये है हार्दिक सिंह, ठीक है, ये कौन है, ये है हार्दिक सिंह। इन्हें जो है FIH player of the year पुरस्कार से पुरुष वर्ग के लिए नवाजा गया है। चलिए अब थोड़ा सा जान लें कि अंतर्राष्ट्रीय हॉकी फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी, तो इसकी स्थापना जो है वो 1924 में हुई थी, ध्यान रखिएगा 1924 में हुई थी। मुख्यालय अगर पूछ लिया जाए तो स्विट्जरलैंड में अंतर्राष्ट्रीय हॉकी जो फेडरेशन है इसका मुख्यालय जो है लॉजेन स्विट्जरलैंड में है, इसे भी आप ध्यान रखिएगा। और टाइम पत्रिका द्वारा एथलीट ऑफ द ईयर पुरस्कार अभी हमने डिस्कस किया था, ये जो है लियोनेल मेसी को दिया गया है। FIH player of the year जो है 2023 ये दिया गया है हार्दिक सिंह को। तो इसके साथ इससे जुड़ी इस तरह की खेल की जो भी चीजें हैं वो जरूर आप ध्यान रखिएगा। चलिए रॉकेट भी आंसर आ गया, Anjay Kumar L V M, L V M three M K four, जी हाँ सही जवाब है L V M M K four. देखिए बहुत मतलब अंदर से मजा आ जाता है इस तरह की चीजें जब आप जवाब दे देते हैं, और वो भी उन चीजों का जो हमने कई बार चर्चा कर रखा है, तो सच में मतलब मन जो है मंत्रमुग्ध हो जाता है। बिल्कुल ऐसे ही आंसर किया कीजिए, ऐसे ही आपसे उम्मीद की जाती है। लियोनेल मेसी को जो है टाइम पत्रिका द्वारा एथलीट ऑफ द ईयर दिया गया है। अब Time person of the year किन्हें दिया गया है, तो टेलर स्विफ्ट, ये महिला है, अमेरिकी जो है ये <clears throat> गायक हैं और म्यूजिशियन है, इन्हें दिया गया है टेलर स्विफ्ट को। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में आई खबर के अनुसार इसरो चंद्रमा से नमूने वापस लाने के लिए चंद्रयान फोर कब लॉन्च करेगा? चंद्रयान थ्री की अपार सफलता के बाद जहां विश्व में तहलका मचाए हुए चंद्रयान थ्री, चंद्रयान थ्री, अब जो है इसरो प्लानिंग कर रहा है कि चंद्रयान फोर को भी लॉन्च करेगा। कब करेगा जल्दी से बताइए, कब करेगा? तब तक आप एक चीज आप बताइए कि निसार के बारे में कुछ पता है? निसार, निसार क्या है? ये एक संयुक्त, संयुक्त जो है संयुक्त परियोजना है, ठीक है, संयुक्त परियोजना है। किसकी परियोजना है आपसे ये पूछा जा सकता है। तो निसार जो है यहां पर आपको दिख रहा है N I S A R, N से हो गया नासा, ठीक है, आई से क्या हो गया इसरो, एस ए आर यानी कि सिंथेटिक अपर्चर रडार, <clears throat> ठीक है।
Synthetic aperture radar, aperture radar, ये ध्यान रखिएगा। निसार जो है वो इसरो और नासा की जो है संयुक्त परियोजना है, नासा का और इसरो का एन I S A R यानी कि NASA ISRO synthetic aperture radar, ये जो है संयुक्त परियोजना है। इस तरह की चीजें जो है खबर में है तो आपसे पूछी जा सकती है। चंद्रयान फोर के बारे में आपसे पूछा गया है, तो इसके अगर सही आंसर की बात कर ली जाए तो 2028 तक जो है हम लॉन्च करेंगे इसे। 2028 को चंद्रयान फोर हम लॉन्च करेंगे। किस लिए? तो चंद्रयान जो थ्री है उसके मतलब जो भी चंद्र चंद्रमा के नमूने हैं उसे वापस लाने लेने के लिए जो भी चंद्रयान थ्री जो है इकट्ठा करेगी, जो भी इंफॉर्मेशन जो भी खबर इकट्ठा करेगी, उन चीज़ों को वापस लाने के लिए हम चंद्रयान फोर जो है लॉन्च करेंगे। कब करेंगे? तो 2028 में करेंगे। अति महत्वपूर्ण सवाल है, इसे आप जरूर याद रखिएगा, 2028, ठीक है। अब यहाँ पे आपको 2035 और 2040 दिख रहा है। हमने चर्चा किया था कि पीएम मोदी के द्वारा पीएम मोदी के द्वारा इसरो को कुछ लक्ष्य दिए गए हैं। इसरो को क्या लक्ष्य दिया गया है? तो 2035 तक लक्ष्य दिया गया है कि अपना अंतरिक्ष स्टेशन हो, ठीक है, अपना अंतरिक्ष स्टेशन, अपना अंतरिक्ष स्टेशन यानी कि अंतरिक्ष में एक कमरा, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, लक्ष्य है 2035 तक का। वही अगर पूछ लिया जाए 2040 तक किस चीज का लक्ष्य दिया गया है, तो अंतरिक्ष में मानव को भेजने का लक्ष्य दिया गया है, ठीक है, अंतरिक्ष में मानव को भेजने का लक्ष्य दिया गया है। कब तक? तो 2040 तक का लक्ष्य दिया गया है। अंतरिक्ष में मानव को भेजने का लक्ष्य, जो भी लक्ष्य होता है वो निश्चित तौर पर अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो एक तो 2028 चंद्रयान फोर के लिए, दूसरा 2035 अपना अंतरिक्ष स्टेशन बनाने के लिए, तीसरा 2040 अंतरिक्ष में जो है मानव को भेजने के लिए पीएम मोदी ने इसरो को लक्ष्य दिया है, ठीक है। चलिए, जिन लोगों ने भी सी आंसर किया, एन के गुप्ता, जाकिया आफिक, चलिए सभी का सही है, सी है इसका जवाब। पांच का जो सही जवाब है वो सी ही है, चंद्रयान। हाल ही में भारतीय कुश्ती महासंघ के अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन चुने गए हैं? भारतीय कुश्ती महासंघ के बारे में यहाँ पूछा जा रहा है आपसे कि अध्यक्ष जो है वो कौन चुने गए हैं। भारतीय कुश्ती महासंघ, अभी कुश्ती से संबंधित बहुत सारे न्यूज़, बहुत सारे जो है चीज़ें खबर में थी, बहुत सारी जो है कंट्रोवर्सीज थी, आपको पता है। तो उसी में से पूछा गया आपसे, who among the following has been recently elected the president of Indian wrestling federation. तो इसके अगर सही आंसर की आपसे बात कर ली जाए तो इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर ए यानी कि संजय सिंह को जो है रेसलिंग फेडरेशन का अध्यक्ष चुना गया है। आपको अमोल मजमूदार दिख रहा है दोस्तों, अमोल मजमूदार, तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम, भारतीय महिला क्रिकेट टीम, महिला क्रिकेट टीम की जो है, महिला क्रिकेट टीम के ये कोच चुने गए हैं, महिला क्रिकेट टीम के कोच अमोल मजमूदार। इस पे भी हमारी चर्चा हुई थी, हम जान चुके हैं इस चीज़ को, लेकिन यहाँ पे फिर से एक बार रिवीजन कर रहे हैं। अजीत अगरकर जो है, इन्हें जो है मुख्य चयन समिति में जो है चुना गया है। ये जो भारतीय खिलाड़ियों का चयन होता है उस चयन समिति में जो अगर अजीत अगरकर को चुना गया है। जय शाह कौन है? जय शाह कौन है आप बताइए, जय शाह कौन है? मैं इतना हिंट कर दे रहा हूँ, बीसीसीआई, बीसीसीआई से संबंधित है, इनका बीसीसीआई से संबंध है, जय शाह का, जय शाह का बीसीसीआई से संबंध है। जल्दी से बताइए कौन है। तब तक एक बार आप जो है संजय सिंह की तस्वीर देख लें, ये है संजय सिंह। अब आपके मन में आ सकता है कि इनकी तस्वीर यहाँ पे क्यों लगाया गया, साक्षी मलिक है ये, आप भली भांति इनसे परिचित होंगे। अभी एक दो दिन पहले न्यूज में आई थी कि कुछ जो है विवाद जो कुश्ती फेडरेशन में चल रहा था, उन चीज़ों के कारण साक्षी मलिक ने कल अपने जूते को उठाकर टेबल पे रख दिया और कहा आई क्विट। ये इस तरह की चीज़ें अगर दोस्तों फिल्म इंडस्ट्री में होती तो अब तक हाहाकार मच जाता, लोग क्या से क्या कर देते, रील्स बनने लगती, क्या क्या ट्वीट पे ट्वीट रीट्वीट सब होने लगते। लेकिन साक्षी मलिक ने अपने जूते उठाकर टेबल पे रख दिया, मतलब ये कह के रोते हुए इन्होंने, इनकी वीडियो है, आपको समय मिले तो यूट्यूब पे ज़रूर देखिएगा, आपको समझ में आ जाएगा चीज़ें क्या है। आप, आप मतलब अंदर से जो है टूट जाएंगे उस चीज़ को देखकर, क्योंकि कितनी सफल ये मुक्केबाज हैं, कि मतलब कुश्ती करती हैं ये, कितनी सफल हैं। और इन्होंने रखा अपने जूते को और कहा भारतीय कुश्ती को मेरा अलविदा। तो अपने आप में ये बोलते हुए मुझे ठीक नहीं लग रहा है। आप समय मिले तो वीडियो देखिएगा, साक्षी मलिक जो है एक दो दिन पहले की वीडियो है, यूट्यूब पे ढेर सारी पड़ी हुई है, समय मिले तो कभी रील्स वगैरह के अलावा इन चीज़ों को भी देख लिया कीजिए जो चीज़ें न्यूज़ में रहती है। चलिए बढ़ते हैं, तब तक के लिए आप जानिए कि जो पाँच रुपये की टेस्ट है वो हमारी शुरू हो चुकी है। कब से शुरू हो चुकी है? तो 19 दिसंबर से शुरू हो चुकी है। प्रैक्टिस वगैरह तो ज़रूरी है ही, ठीक है, प्रैक्टिस वगैरह ज़रूरी है ही, लेकिन सिर्फ प्रैक्टिस से काम नहीं चलने वाला है। आपको जो है चाहिए समय के साथ प्रैक्टिस। यूट्यूब में प्रैक्टिस ठीक है, बहुत मतलब अच्छी बात है, लेकिन रियल एग्जाम में किस तरह का प्रेशर होता है, किस तरह का जो है वहाँ का माहौल होता है, उस चीज़ को फील करने के लिए आपको जो है टेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। और ये आपके लिए RR CAMPUS मात्र पाँच रुपये में सिक्के वाली टेस्ट लेकर आया। जो लोग B S S C, S S C G D की तैयारी कर रहे हैं, उसमें सफलता पाना चाहते हैं, उनके लिए जो है सुनहरा अवसर है ये। मात्र पाँच रुपये में आप टेस्ट दीजिए। विस्तृत जानकारी के लिए तीन नंबर दिए गए हैं, एड्रेस दिए गए हैं, उनसे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। हाल ही में भारतीय रेलवे द्वारा किस जोन में महिला यात्रियों की सुरक्षा के लिए सेफ्टी पैनिक बटन सुविधा लॉन्च किया गया है? तो महिला यात्रियों की सुविधा के लिए जो है एक पैनिक बटन जो है लॉन्च किया गया है। अभी तक जो है महिलाओं को चेन पुलिंग पे जो है आश्रित रहना पड़ता था, किसी तरह की कोई उनके साथ दुर्घटना, किसी तरह की छेड़छाड़ या और भी कुछ चीज़ें होती थी, जो भी असामाजिक तत्व हैं उनके साथ अंजाम देते थे, तो उन्हें चेन पुलिंग पे जो है निर्भर रहना पड़ता था। और चेन पुलिंग जो है इतनी आसान नहीं है। मैंने खुद दो तीन बार अभी तक जीवन में मैंने किया है और महिला की सुरक्षा के लिए ही किया है। एक बार एक महिला जो है वो छूट गई थी कि स्टेशन क्रॉस हो रहा था और वो चलते चलते, ये जसीडीह की बात है, चलते चलते उसने अपने बैग को फेंक दिया और अब जो है अपने दो बच्चों को लेके कूदने के लिए तैयार थी। तो मैंने खुद चेन को पुल किया है। वो इतना आसान होता नहीं है, आप मतलब चेन को पुल करने के बाद उसमें लिटरली लटकना पड़ गया था, तब जाकर ट्रेन रुकती है, इतना आसान होता नहीं है। तो इस चीज़ को जो है, इस चीज़ पे भारतीय रेलवे ने बहुत अच्छा काम किया है। सेफ्टी के लिए पैनिक बटन जो है सुविधा लॉन्च किया है। आपसे पूछा गया है किसके द्वारा किया गया है, तो इसके अगर सही आंसर की बात कर ली जाए तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि मध्य रेलवे के द्वारा किया गया है, सेंट्रल रेलवे के द्वारा किया गया है। चलिए इसका छः सात का जो सही जवाब है वो ऑप्शन नंबर डी है। अब आपसे पूछा जाए कि रेलवे के रेलवे के जो सीईओ कौन है, रेलवे के सीईओ और अध्यक्ष कौन है, सीईओ और अध्यक्ष जो है वर्तमान में कौन है। अभी तक पहली बार जो है किसी महिला को बनाया गया है, कौन है? जया वर्मा सिन्हा। ठीक है, जया वर्मा याद रखिए आप, जया वर्मा जो है रेलवे की रेलवे की जो है सीईओ और अध्यक्ष हैं, ध्यान रखिएगा। रेलवे की सीईओ और अध्यक्ष हैं जया वर्मा, इन चीजों को ध्यान रखिएगा। सबसे पहले अगर पूछ लिया जाए रेलवे का परिचालन कब हुआ था, लॉर्ड डलहौजी के समय हुआ था, ध्यान रखिएगा, लॉर्ड डलहौजी के समय हुआ था, लॉर्ड डलहौजी के समय हुआ था, लॉर्ड डलहौजी के समय हुआ था। सबसे पहले रेलवे का परिचालन कब हुआ था, तो ध्यान रखिएगा 16 अप्रैल, 16 अप्रैल 1853, यानी कि अठारह सौ सत्तावन के महाविद्रोह के चार वर्ष पहले। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन के महाविद्रोह के चार वर्ष पहले जो है परिचालन शुरू हुआ था, ध्यान रखिएगा अठारह सौ सत्तावन के चार वर्ष पहले यानी कि अठारह सौ तिरपन में जो है शुरू हुआ था। और कहां से कहां के बीच में हुआ था, कहां से कहां के बीच में हुआ था, मुंबई, मुंबई से ठाणे। ठीक है, मुंबई से ठाणे के बीच में हुआ था। ये आधुनिक भारत का बहुत ही प्रचलित, बहुत ही फेमस सवाल है, एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है। और ये जो शुरू किया गया है पैनिक बटन, यह भी मुंबई स्टेशन में ही शुरू किया गया है। ठीक है, मुंबई से ही शुरू किया गया है, सेंट्रल रेलवे जो है उसमें मुंबई आता है, इसलिए जो है रिलेट करके मैंने ये चीज़ बताया ताकि आपको लंबे समय तक याद रहे कि पहला रेलवे का परिचालन भी मुंबई में हुआ था और पैनिक बटन जो है इसकी शुरुआत भी वहीं हुई थी। देखिए मुंबई, मुंबई में सेंट्रल रेलवे के द्वारा शुरू किया गया है और ये यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे ये है पैनिक बटन। ठीक है, ये है पैनिक बटन, इस चीज़ को आप देख पा रहे होंगे। इसे जो है आसान है इस चीज़ को यूज करना, चेन पुलिंग जो है उससे ज़्यादा आसान है इसे यूज करना। महिलाओं की सुरक्षा के लिए इमरजेंसी पैनिक बटन लगाया गया है, ये आप तस्वीर में देख पा रहे होंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारतीय जूट निगम ने जूट किसानों को समर्थन देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? ऐप वगैरह से सवाल अक्सर एग्जाम में आते रहते हैं। भारतीय जूट निगम के द्वारा किया गया है, तो कौन सा ऐप लॉन्च किया गया ये आपसे पूछा जा रहा है। कल हमने एक ऐप के बारे में पढ़ा था, नमो ऐप। नमो ऐप ये किसका है? तो पीएम मोदी का ऑफिशियल ऐप है, पीएम मोदी का, प्रधानमंत्री मोदी का जो है ऑफिशियल ऐप है। ठीक है, ऑफिशियल ऐप है, इसे आप ध्यान रखिएगा। और इससे जो है हमने कल इस पे चर्चा किया था कि पीएम मोदी जो ऐप है ये लॉन्च किया गया है, इससे जो है स्थानीय संसद से भी लोग जुड़ सकते हैं, प्रधानमंत्री से सीधे संवाद कर सकते हैं। संवाद करने का मतलब ये नहीं कि मोदी जी ने खाना खाया, इस तरह की चीज़ें नहीं, काम की चीज़ों के लिए ये लॉन्च किया गया है। तो आठ के अगर सही आंसर की बात कर ली जाए तो इसका जो सही जवाब है वो है पाट मित्रों। ठीक है, पाट मित्रों इसका सही जवाब है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो पाट मित्रों ऐप है वो किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। ठीक है, आपसे ये भी पूछा जा सकता है, ये ना पूछकर भारतीय जूट निगम ना पूछकर आपसे मंत्रालय का नाम पूछा जा सकता है कि पाट मित्रों ऐप जो है वो किस मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। ठीक है, इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, किसके द्वारा शुरू किया गया है पाट मित्रों ऐप, तो कपड़ा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है, ध्यान रखिएगा, कपड़ा मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। और कपड़ा मंत्रालय की जो सचिव है रचना शाह, उन्होंने जूट किसानों को समर्थन देने के लिए पाट जो है <clears throat> मित्रों ऐप लॉन्च किया है। पाट मित्रों ऐप जो है वो लॉन्च किया है, ध्यान रखिएगा। और यह ऐप जूट आई केयर जैसी किसान केंद्रित योजनाओं के बारे में जानकारी प्रदान करेगा, जिसका उद्देश्य जूट की खेती से जुड़े किसानों के कल्याण को बढ़ावा देना है। आपको पता है एमएसपी जो है चावल और गेहूं, एमएसपी की वजह से लोग जो है चावल और गेहूं उपजाना ज़्यादा पसंद करते हैं। तो उन चीज़ों के अलावा जो है और भी चीज़ों पे ध्यान दिया जाए, जूट का भी उत्पादन किया जाए, जूट के प्रति जागरूकता फैलाया जाए, उन्हें संरक्षण दिया जाए। इसलिए जो है जो रचना जो रचना शाह हैं कपड़ा मंत्रालय के सचिव, उनके द्वारा पाट मित्रों ऐप जो है वो लॉन्च किया गया है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। ये आप देख पा रहे होंगे पाट मित्रों ऐप की जो लॉन्चिंग हुई थी, भारतीय पटसन निगम लिमिटेड। राष्ट्रपति ने किस कंपनी को वर्ष का सर्वाधिक ऊर्जा कुशल उपकरण श्रेणी में 2023 का राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार प्रदान किया है? राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान किया गया है, इसलिए ये अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है दोस्तों, ठीक है। राष्ट्रपति के द्वारा प्रदान किया गया है, इसलिए अपने आप में ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसके अगर सही आंसर की बात कर ली जाए तो क्रम्पटन ग्रीव्स, क्रम्पटन वगैरह का आपने ये ये आपको लिखा दिख रहा होगा, इससे समझ में आ रहा होगा कि क्रम्पटन का जो मिक्सी वगैरह है, पंखा, ये इनका सबसे ज़्यादा जो फेमस है, अभी ठंड में आपको दिखता होगा कि गीज़र, क्रम्पटन गीज़र वगैरह बहुत अच्छी बनाती है, पंखे वगैरह भी हालांकि अच्छे होते हैं। तो इन्हें जो है सर्वाधिक ऊर्जा कुशल उपकरण के लिए, सर्वाधिक ऊर्जा कुशल का मतलब आप क्या समझ रहे हैं कि मतलब ऊर्जा को बचाने के लिए। अभी आप देख पा रहे होंगे कि पहले जो है वो रेड वाली बल्ब थी, ठीक है, रेड वाली बल्ब थी, उसके बाद सीएफएल आया, ठीक है, उसके बाद अभी आप देख रहे होंगे एलईडी है। एलईडी जो है अमूमन लोग 9 वाट वाला लगाते हैं, 9 वाट वाला, और ये जो है 9 वाट में ही जो पर्याप्त जो रोशनी होती है, पर्याप्त लाइट प्रदान करता है। तो ये क्या है, ऊर्जा का जो है कुशल उपयोग कर रहा है, ठीक है। पहले जो है एक बल्ब जलाने में 100 वाट लगता था, अब जो है 100 वाट में 9 बल्ब जल जाएंगे, ठीक है, 9 क्या 10 11 बल्ब जल जाएंगे। तो इसलिए क्रम्पटन ग्रीव्स को राष्ट्रपति के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया है। अब आप थोड़ा सा जान लीजिए कि सौर ऊर्जा के उत्पादन में, सौर ऊर्जा के उत्पादन में भारत जो है कितने स्थान पे है। सौर ऊर्जा उत्पादन, सौर ऊर्जा उत्पादन में भारत का स्थान अगर पूछ लिया जाए आपसे, सौर ऊर्जा उत्पादन में भारत का स्थान अगर आपसे पूछ लिया जाए तो भारत का स्थान है पांचवा, ठीक है, पांचवा स्थान है। वहीं अगर पूछ लिया जाए कि नवीकरणीय ऊर्जा में, नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में पूछा जाए भारत का स्थान, नवीकरणीय ऊर्जा में जो है वो फोर्थ पोजीशन पे है भारत। ध्यान रखिएगा इन चीज़ों को, ये सब सारी चीज़ें जो है एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है कि सौर ऊर्जा के उत्पादन में भारत कितने स्थान पे है, तो भारत पांचवें स्थान पे है। नवीकरणीय ऊर्जा के उत्पादन में भारत कितने स्थान पे है, तो भारत जो है चौथे स्थान पे है। इन चीज़ों को आप अच्छे से ध्यान रखेंगे। चलिए अब बारी आती है हमारे एग्जाम कैप्सूल की। तो उच्च न्यायालय जो है हम पढ़ चुके थे, उच्च न्यायालय से संबंधित जो है कुछ अनुच्छेद को फिर से हम लोग देखेंगे।
हालांकि ये सब सारी चीज़ें हम पढ़ चुके हैं, लेकिन ये सब जो है थोड़ा सा पेचीदा है, इसलिए फिर से आपको एक बार मैं रिवीजन करवा रहा हूँ। तो अनुच्छेद 214 हमने आपको बताया था उच्च न्यायालय कहाँ से कहाँ तक है, और उच्च न्यायालय की संख्या अगर पूछी जाए भारत में कितनी है तो 25 है। 214 क्या कहता है, राज्यों के लिए उच्च न्यायालय होगा, इसकी बात करता है। 215 क्या कहता है, तो उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना, ये हमें अनुच्छेद 215 कहता है, ठीक है। ये दोनों इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। 214 जो है राज्यों के लिए उच्च न्यायालय होगा, आपसे पूछा जा सकता है कि राज्यों के लिए एक उच्च न्यायालय होगा, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है, तो 214 में किया गया है। और उच्च न्यायालय का अभिलेख न्यायालय होना, इसका उल्लेख किस अनुच्छेद में किया गया है, तो 215 में किया गया है। अनुच्छेद 216 क्या कहता है, तो उच्च न्यायालय का गठन, इसके बारे में अनुच्छेद 216 कहता है। अनुच्छेद 217 क्या है, तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति और उसके पद की शर्तें, ठीक है, पद की शर्तें ध्यान रखिएगा, पद की शर्तें से संबंधित है। 218 क्या कहता है, तो उच्चतम न्यायालय से संबंधित कुछ उपबंधों का उच्च न्यायालय में लागू होना, उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। दोस्तों इसमें से तीन इंपॉर्टेंट थे, 214, 215 और 216। ये सब आप लिख लिया कीजिए कॉपी में, तब आपको चीजें हमेशा के लिए याद हो जाएगी। 219 क्या कहता है, तो उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों द्वारा शपथ या प्रतिज्ञान से संबंधित अगर आपसे अनुच्छेद पूछ लिया जाए तो अनुच्छेद हो जाएगा 219। 221 क्या कहता है, तो न्यायाधीशों के वेतन आदि से संबंधित है 221। इसमें से जो है ज्यादातर इंपॉर्टेंट जो थे वही मैंने लिया, क्योंकि ये ऑलरेडी मैंने आपको पीछे करवाया है। इस बार जो है छांट के मैंने कुछ इंपॉर्टेंट लिया है जो एग्जाम में आता है और एग्जाम में पूछे जाने की संभावना है। तो क्लास को आज हम यहीं पे रोकेंगे। आपके लिए ये रहा आज का अभ्यास प्रश्न, कैसा लगा क्लास जरूर बताइए। जो लोग पहली बार देखें वो लोग जरूर कमेंट करके बताइए कैसा लगा है क्लास। और अगर कोई राय हो, कोई भी आपकी सलाह हो तो बिल्कुल स्वागत है आपका। किसी भी राय किसी भी सलाह के लिए आप स्वतंत्र हैं, हमें दे सकते हैं। कहाँ पे किस चीज़ को और अच्छे से किया जा सकता है बिल्कुल आप हमें बताइए। अंत में मैं हट जाऊंगा, क्वेश्चन दिख जाएगा आपको। तो मिलते हैं आप, आपसे फिर मंडे को मुलाकात होगी सुबह सवेरे साढ़े सात बजे। सबसे पहले आपके साथ मेरी अपॉइंटमेंट फिक्स रखती है, आपको पता ही है, फिक्स, फिक्स रहती है। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद आप सभी को। खुश रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए, अपने और अपनों का ध्यान रखिए, खूब मन से पढ़िए। धन्यवाद।